तो आईए हम आज के वचन में जाएंगे आज का जो वचन है मैं आपके सामने पढ़ूँ आलेलोईया भजन सहीता 118 का 19 साम 118 19 मेरे लिए धार्मिक्ता के द्वार खोलो मैं उनसे प्रवेश करके यहां का धन्यवाद करूँगा हालेलोईया प्रेस लौट धार्मिक्ता क्या इश्व ने जब क्रूस पर अपना लहू बहाया और क्रूस पर जब उसने हमारे पापों से अपने आपको पापों को लिया तो हमें क्या दिया अपनी धार्मिक्ता दी प्रेस लौट उसने हमें पवित्र किया अपनी आत्मा से हमें शुद्द किया अपनी आत्मा को हमारे दिए प्रेस लाट वह महान उस महान पिता ने अपने लोज पुत्र के दौरा हमें पूरी तरीक ہے से शुद्ध किया हमें इस योग्या बनाया ताकि हम परमिशर की सेवा कर सकें हम इसोग्या बनाए कि अप्होर्म को समझ ४ मेरी बेहन हमारी आत्मा को इसलिए नया किया गया है हमारे मन को इसलिए बदला है पत्थर का हिर्दा निकाल कर मास का हिर्दा इसलिए डाला है अपनी आत्मा को इसलिए उड़ेला है तक कि हम उसको समझे कलीसिया पिता को जानने के लिए है कलीसिया परमेश्वर ने क्यों बनाई है ताकि हम परमेश्वर को जाने उसके ज्ञान को जाने उसकी उपस्तिती को महसूस करे उसमें जीना शुरू करे परमेश्वर में जीना शुरू करे तो यहाँ पर वचन का कहता है कि मेरे लिए धार्मिक्ता के द्वार खोलो भजनकार कहता है मेरे लिए धार्मिक्ता के द्वार कोलो क्योंकि मैं उस मार्क पर चलकर परमेश्ट का धन्यवाद करना चाहूंगा मेरे भाई परमेश्ट ने ये स्रिष्टी बनाई किसके लिए हमारे लिए अगर आप उत्पत्ती पढ़ेंगे आप जानेंगे कि पर्मिशन ने कितने अध्वुत तरीके से स्रिष्टी बनाई और हर स्रिष्टी हर दिन जब भी वो स्रिष्टी रष्टा था उग कहता था अच्छा है उसे देखता था और अच्छा है हालेलया प्रेस अलॉट उसने हमें बनाया अपनी समानता अपने सरूप में प्रेस अलॉट क्यों बनाया हम उसे क्या दे सकते हैं क्या हम इस काबिल है कि उसे दे सकें नहीं वो क्या चाहता है हम से धन्यवाद वो कुछ नहीं चाहता है वो चाहता है कि हम उसका धन्यवाद करें प्रिस अलोट लेकिन हमारा धन्यवाद आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारा धन्यवाद बिना हमारी धार्मिक्ता के वह तक नहीं पहुंच सकता है हमें उसके लिए अपनी धार्मिक्ता को बढा कर रखना है अगर हम चाहते हैं कि हमारा धन्यवाद हमारे दिल से निकला हुआ धन्यवाद परमेश्वर तक पहुंचे तो बहुत जरूरी है कि उसको जाने क्यों? क्योंकि आप पली से आते हैं आज आपके सर में दर्द है आज आपकी आँख की प्रॉब्लम है आज आपका कान से आप सुनते नहीं है और इश्व मसी ने आपको चंगा किया उस दिन आपने धन्यवाद कहा लेकिन घर जाकर फिर आप संसार में हो गए प्रेस अलोट परमेश्वर चाहता है कि संपून तरह से उसकी धार्मिक्ता में उसकी धार्मिक्ता में जीवन बिताते हुए उसको समझते हुए हम धन्यवाद करे प्रेस अलोट ये शाया 43 का 10 निकाली है ये शाया 43 का 10 यहवा की वार्णी है वो चाहता है कि हम उसके गवाबने हम उसके दास बने प्रेस अलोट यहवा की वार्णी है तुम मेरे साक्षी हो और मेरे दास हो जिने मैंने इसलिए चुना है कि समझ कर मेरी प्रतिती करो किसलिए चुना पर्मेशन ने आपको समझ कर उसकी प्रतिती करो समझ कर उस पर विश्वास करो यही विश्वास ना करो वो कोई ऐसा आम इंसान नहीं है जिसने आज आपका फाइदा किया आपने उसका धन्यवाद किया और आपने का यह हुआ बहुत अच्छा क्योंकि उसने मुझे धंदा दिया उसने मुझे नौकरी दी उसने मुझे मुझे चंगाई दी वो तो देने वाला है लेकिन वाइबल कहती है समझ कर क्योंकि अगर हमने उसको समझ लिया मेरे भाई तो शैतान हमारे जीवन में कुछ नहीं कर सकता है क्या हमारे जीवन में रोग हो या ना नौकरी हो या ना हो धंदा हो या ना हो पैसे हो या ना हो उसका प्यार हमारे जीवन से कोई नहीं निकाल सकता है इसलिए वो कहता है कि धर्मिक्ता के द्वार खोलो वो धर्मिक्ता जो परमेश्चर की है वो धर्मिक्ता जो परमेश्चर ने हमें धी है उधार मिक्ता जो आपके अंदर है जब तक आप महसूस नहीं करेंगे उधार मिक्ता को मेरी बहन तो आप धन्यवात नहीं बोल पाएंगे प्रिस अलॉट परमिशन ने आपको चुना है और हम विश्वास करते हैं कि बहुत जल्द इशुमासी आने वाला है कितने विश्वास करते हैं इशुमासी बहुत जल्द आनेंवाला है हम जाकर वहां क्या करेंगे प्रिस अलॉट करेंगे 4, 8 से 11 हम क्या करेंगे वहाँ जाकर और क्या होता है वहांपर सिंगासन पर जब परमेश्र बैठता है उसके चारों तरब उसके सामने 24 प्राचीन बैठते हैं वो चार प्राणी उसके सामने ख़ड़ रहते हैं सदा के लिए Praise the Lord परमेश्वर जिसने सिश्टी की रशना की जिसने हमें रचा हमें बनाया जिसने हमें चुना और जो हमें अपने साथ लेकर जाएगा आई हम दिखाते हैं कि स्वर्ग में क्या होता है परमेश्वर के सामने निकालिए आठ से ग्यारा के बीच में चारों प्राणियों के छेचे पंक हैं और चारों और और भीतर आखे ही आखे हैं और वे रात दिन बिना विश्राम लिए ये कहते रहते हैं पवित्र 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 परमेश्वर सर्व शक्तिमान जो था और जो है और जो आने वाला है बिना विश्राम लिए वो हर पल कहते है पवित्र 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 परमेश्वा जो युगान युग है जो था जो है जो आने वाला है वही महाल है प्रमेश्वा जो युगान युग चीवता है महिमा और आधर और धन्यवाद करेंगे परमेश्वा क्या चाहता है धन्यवाद स्वारि में जाकर हमें क्या करना है धन्यवाद वो प्राणी हर पल बिना विश्राम के बोलते है तुपवित्र है वो सिंगासन पर विराजबान पिता वो सिंगासन पर विराजबान सर्वग्यानी सर्वव्यापी पिता जिसने हमें मुक्त किया पापों से श्रापों से जिने अजस ने हमें अपनी इच्छा से आजाद किया पाप से जो हम से इतना प्रेम करता है मेरी बेहन कि हम उस प्रेम को समझें नहीं पाते Bible कहती है उस प्रेम को समझना असान नहीं है इसलिए हो कहता है कि तुम मुझे समझ कर मुझ पर विश्वास करो यूही विश्वास्ता करो तब मेरे तुम गवा बनोगे तब तुम मेरे दास होगे जिसने तुम मिझे समझ लोगे आगे तब 24 प्राचिन सिंगासन पर बैटने वाले के सामने गीर पड़ेंगे और उसे जो युगानुक जीवता है प्राणाम करेंगे और वे अपने अपने मुकुट सिंगासन के सामने यह कहते हो डाल देंगे हे हमारे प्रभू और परमेश्वर तु ही महिमा और आदर और सामत के योग्य है क्योंकि तु ही ने सब वस्तुई श्रुजी और वे तेरी इच्छा से थी और श्रुजी गई आदर के योग है तु जेसा कोई नहीं है हम तुझे धन्यवाद करते है हमें अपने जीवन में उसको धन्यवाद कहना है हमें अपनी धन्यवाद को उस तक पहुचाना है हम धन्यवाद क्यों नहीं कह पाते क्योंकि हमारा द्वार बंद है हमारा द्वार क्यों बंद है क्योंकि हम विश्वास ही नहीं करते कि उसने हमें जो पवित्र किया है और हम पवित्र हैं, आप विश्वासी नहीं करते हैं, पर मेशर की धर्मिक्ता आपके जीवन में क्यों नहीं काम कर रही है, कुलिशियो एक का बाइस, कुलिशन 122, प्रभू ने आपको पवित्र कर दिया है, निश्वापी बना दिया है, और यहां तक कि उसे अपने क्रूस पर मौत के द्वारा आपको शुद्ध करना पड़ा, अपने मौत को हरा कर, मौत को लेकर उसने प्रमार दिया, और आपको उपस्चित किया, पवित्र निश्वापी बनाकर एक का बाइस पढ़िए उसने आप उसकी शरीर शारेरीक दिया है मृत्तु की द्वारा तुमारे में मेल कर दी लिया ताकि तुम्हें आपने सम्मुक पवित्र और निश्कलंक और निर्दोश बनाकर उपस्तित करें अपने अपने लहुक द्वारा श्रुन है हम सुने हैं इसलिए उसने अपने आप हमारे सारे अपरादों को माफ कर दिया हमें माफ किया और हमारा मेल मिलाप इश्यो मसी के द्वारा हमसे किया और हमें मेल मिलाप की से विकाई दी आगे उन्निसवा अर्थात परमेशो ने मसी में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया और उनके अपरादों का दोश उन पर नहीं लगाया और उसने मेल मिलाप का वचन हमें सौप दिया है हमसे मेल मिलाप करना आने के लिए इशो मसीध धर्ती पार आया था जिसने पिता से और हमारा मेल मिलाक किया वो मध्यस्त है और यह सारी चीज़े मेरे भाई, मेरी बेहन हमें मुफ्त में मिली है हमने इसके लिए कोई प्रात्रा नहीं की हमने इसके लिए कुछ नहीं माँगा हमें मिल गई लेकिं हम महसूस नहीं कर रहे हैं कि हम निश्कलंग हैं परबेश्वर कैसी आपके जीवन में काम करेगा एक चिटा सा उधारण मैं आपको देता हूँ एक लड़का यह लड़की से प्यार करता था लड़के को लड़की पसंद आगे किसाथ नहीं मैं शादी करूँगा इसी से करूँगा ललकी भी ललके को पसंद करती थी लेकिन ललके को पता लगा कि ललकी एक प्रोस्टिटूट है वहशिया है वो गलत काम करती है ललका प्रभू को मानता था रेज जलोट और ललके ने का कोई बात मैं इस ललकी से प्यार करता हूँ इसके अपरादों से प्यार नहीं करता हूँ इसके पाफ से प्यार नहीं करता हूँ I love her उसने इस ललकी से का कोई बात नहीं मैं जानता हूँ कि तुम वहश्या तुमने वहश्या विर्थी की है मैं जानता हूँ कि तुमने दुनिया को धोका दिया है तुमने पाप किया है और मैं तुम्हें आजाद करता हूँ हर चीज से तुम मेरी हो और मेरी पत्नी हो मैं तुमसे प्यार करता हूँ और बहुत प्यार करता हूँ हाललया उन दोनों की शादी हो जाए कैसी आपके जीवन में काम करेगा, एक चिटोन सा उधारण मैं आपको देता हूँ, एक ललका ये ललकी से प्यार करता था, ललकी को ललकी पसंद आगी के साथ? नहीं, मैं शादी करungenआ इसी से करूगा, ललकी भी ललकी को पसंद करती थी, लेकिन ललके को पता लगा कि ललकी एक प्रोस्टिटूट है वहशिया है वो गलत काम करती है ललका प्रभू को मानता था और ललके ने का कोई बात नहीं मैं इस ललकी से प्यार करता हूँ इसके अपरादों से प्यार नहीं करता हूँ इसके पाफ से प्यार नहीं करता हूँ I love her उसने इस लड़की से का कोई बात नहीं मैं जानता हूँ कि तुम वैश्या तुमने वैश्या विर्ति की है मैं जानता हूँ कि तुमने दुनिया को धोका दिया है तुमने पाफ किया है और मैं तुम्हें आजाद करता हूँ हर चीज से तुम मेरी हो और मेरी पत्नी हो मैं तुमसे प्यार करता हूँ और बहुत प्यार करता हूँ हाललया उन दोनों की शादी हो जाए अब लड़का जो है उस लड़की से बहुत प्यार करता है वो उस ललकी में पवित्रता देख रहा है लेकिन ललकी ललके से प्यार नहीं कर पा रही है क्योंकि उसके पाप विशारों के रूप में उसके सामने आते है कि मैं पापी हूँ मैंने वैश्या वृती किया है मैंने धोका दिया है मैंने बहुत गुना किया है, बहुत गलत किया है प्रिस अलॉट अब वो अपने पती के करीब नहीं आ पा रही है आप सुचिए किया आप उस सुक्क को पाप आएंगी जब तक आप अपने दिल से नहीं निकालेंगे कि मैंने पाप किया है मैं पवित्र हूँ ललके ने माफ कर दिया उसने का तो मेरी बेबी हो मैं तुम्हें माफ करता हूँ तुमने कुछ भी किया हो कोई बात नहीं मैंने तुम्हें अपनाता हूँ लेकिन ललकी उस चीज़ को अपने अंदर से निकाल नहीं पा रही है और जब तक वो निकाल नहीं पा रही है वो अपने पती का प्रेम नहीं पा पा रही है अलेलुया ऐसा ही होता है पिता परमेश्वन ने हमें माफ किया पिता परमेश्वन ने हमें पवित्र भना दिया पिता परमेश्वन ने हमें पावित्र भना दिया क्यों आता है ? क्योंकि मेरे भाई जब आप प्रभू में आए आपने गहराई से पइच्चाताप नहीं किया आप उस छोटे से कमरे में नहीं गए मती छे का छे उस छोटे से कमरे में जाकर आपने नहीं क takiego कि पिता मैं अपने अंदर से समशुद्धा निकालना चाहता हूं गहराई से पश्चाताब आपको परमेश्वर के नजीक लेकर आता है गहराई से पश्चाताब आपकी पुराने जिन्दगी से आपको निकाल लेता है हम अप्रिस्म लेते हैं चड़ चाहते हैं लेकिन संसार को लिए हुए क्यों पर्मेशर हमारे जीवन में काम नहीं कर पा रहा है क्यों उसकी आत्मा हमारे जीवन में काम नहीं कर पा रही है क्यों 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 कि उसकी आत्मा को हम कष्ट देते हैं शोकित करते हैं हम उसके जैसा जीवन नहीं बिठा रहे हैं मेरी भेन जिस दिन आप समझ लेंगे कि ईशु ने आपको पूरी तरीके से शुद्ध कर दिया है पर मेश्वन ने आपको पूरी तरीके से आजाद कर दिया है आप समपूर्ता में हैं आप नहीं जानते आप कौन है जिस दिन आप यह समझे लगेंगे कि मैं कुछ हूँ मैं पवित्र हूँ मैं निश्कलंक हूँ निश्पापी हूँ पता आप क्या हो जाएंगे पहला यौना चार का सत्रा पहला यौना चार का सत्रा जिस दिन आप विश्वास करने लगेंगे महसूस करने लगें कि मैं पवित्र हूँ जिस दिन आप महसूस करने लगेंगे मैं निश्पापी हूँ मैं निश्कलंक हूँ मेरे सारे पाप निकल चुके हैं मेरे सारे अप कि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी है यो जैसा वह है कौन है हुआ वह कहां है आप समझ ही नहीं पा रहे हैं कि परमेश्वर आपके अंदर है, हलो, परमेश्वर ने आपको मंद्र बनाया है, उसने अपनी आत्मा आप में उड़े लिये, जिस पासवान ने हमें बताया भी, हमें सब में उसकी आत्मा है, लेकिन जब तक हम विश्वास नहीं करेंगे, जब तक हम महसूस नहीं करेंगे, उसकी आत्मा काम नहीं करेगी, पेस अलॉट, नहीं करेगी, आपको विश्वास करना पड़ेगा, जहास बनाने वाला इंग्जीनियर, जिस इन परमु ने चुआ, सब कुछ छोड़कर परमु को नहीं छोड़ा, लेकिन आज परमेश्वर ने इनको कहा खळा किया है, धारवाल में तीन तीन अपने चर्च है, लोग आते हो राशीश पाते हैं, इस अलॉट, ये कब किया परमेश्वर ने, जब आपने समर्पित किया, जब आपने बताया, जब आप उसकी चाल चले, जब आपने उसकी इच्छा पर ध्यान दिया कि प्रभू क्या चाहता है, आप कलीसी आते हैं, मैं क्या चाहता हूँ, आपको कलीसी आना चाहिए कि प्रभू क्या चाहता है, मुझे अपना जीवन कैसे जीना है, प्रभू क्या चाहता है, मुझे प्रभू की इच्छा को ध्यार में रखना है इब्रहाइम ने क्या देखा था प्रभू की इच्छा इसाक जिस इकलोते पुत्र को इस सौ साल में उसने पाया क्या देखा परमेश्वर की इच्छा मेरे पिता ने कुछ मांगा है मुझसे हलो मैं मांगता रहा मैं रोज मांगता हूँ नौक भी मांगता हूँ ये मांगता हूँ आठ मेरे पिता ने मुझसे मांगा है और आठ को सौया नहीं लकडिया लाने के लिए परमेश्वर ने नहीं कहता लकडिया जोडता रहा हललोया होम बली का सामान जोडता रहा और प्रभू के पास गया क्यों? क्योंकि वो प्रभू का मंदिर था हाललुया उससे समझ लिया था प्रभू कौन है उससे जान लिया था कोई पिता कौन है उस समय बाइबल नहीं थी मेरे भाई कोई नभी भी नहीं था बताने के लिए लेकिन उसने पिता के मन को जान लिया पिता के सामर्थ को जाना उसने आज तो हमारे पास बहुत कुछ है पवित्रात्मा का हशीश है हमारे साथ लेकिन वो गवाई जो प्राचीनों की थी आज की गवाईयों में कमी है क्योंकि हम साथ कर विश्वास नहीं करते हैं हम देख कर विश्वास करते हैं बाइबल कहती है जो दिखता है उस पर विश्वास मत करो जो नहीं दिखता है उस पर विश्वास करो हालेलिया हम पवित रहें और मंदिर हैं कितने विश्वास करते हैं हम मंदिर है यह बहुत पहले परमेश्व ने गीत दिया था मुझे हम है मंदिर हम है मंदिर हम में इश्व की रूह बसती है उसकी गर्मा उसके आशिशों की जोती जलती है हम है मंदिर हम है मंदिर हम है मंदिर इश्व ने अपने लहू से इस मंदिर को साफ किया मन के मंदिर में बैठे हर दुश्मन को माफ किया प्राधना आत्मा को शक्ती सदा देती है हम है मंदिर हम में इश्व की रूह बसती है उसकी गर्मा उसके आशिशों की जोती जलती है हम है मंदिर इश्व लाया धर्म ये हर मन में एक मंदिर हो इश्व लाया धर्म ये हर मन में एक मंदिर हो जिसमें सदभाव ना हो त्याग हो प्यार निरंतर हो सुख की जोती इशु के वचनों में ही बसती है हम है मंदिर हम में इशु की रूह जलती है हम है मंदिर अगर हम अपने आपको जान ले हम मंदिर है आप रोज आइने के सामने ख़़े हो ये और बोलिए मैं इशु का मंदिर हूँ आप महसूस करिए काम से निकलने से पहले बोलिए मैं इशु का मंदिर हूँ कोई भी सामने संकट आए शैतान आपको जूट बोलने पर आवादा करे बोलिए मैं इशू मसी का मंदिर हूँ उसकी आत्मा आपको शक्तिशाली बनाएगे हालेलुया आपके अंदर से लालस निकल जाएगा बोलिए अंगिकार करिए मैं इशू का मंदिर हूँ पत्नी पत्नी से कह के मैं इशू मसी का मंदिर हूँ हालेलुया मैसूस करिए अंगिकार करिए अपने आपको मंदिर में देखिए मैं इशू का मंदिर हूँ प्रेस लाट अर हिंदुस्तान में हमारे चर्शिस जला जा रहे है हमारे पासवानों को धोका दिया जा रहा है पीटा जा रहा है प्रेस अलोट यह चर्श वो लोग तोड़ सकते हैं लेकिन हमको नहीं तोड़ सकते क्योंकि हम इशु का मंदिर है नहीं तोड़ सकते हैं हम प्रभू के मंदिर हैं और उसकी आत्मा हम में वास करती है, मेरे भाई, वो समर्थी आत्मा, आप क्या नहीं कर सकते, अपने साथ अगर ईशू को लेके चलेंगे, आप सू समाचार सुनाएंगे, आत्मा आएगी ही आएगी, आएगी ही आएगी, क्योंकि सू समाचार में समर्थ है, सू समाचार में स प्रामर्थ है और जीवन है और इशू है प्रेस्ट लॉट फिलिपियो तीन का तीन इसलिए प्रात्रा कैसे होनी चाहिए कैसे हम अपने आपको महसूस करें कि हम उसके मंदिर हैं कैसे हम उसकी पवित्रता को अपने अंदर रखें कैसे हम उसकी जोती को अपने अंदर रखें कैसे हम अपने आपको संसार से अलग रखे संसार में रहते हुए हमें संसार से अलग अपने आपको कैसे रखना है यह बताता है फिलिपियो तीन का तीन Praise the Lord क्योंकि खतना वाले तो हम ही है जो परमेश्वर के आत्मा के अगवाई से उपासना करते है और मसी एश्वर पर घमन करते हैं और शरीर पर भरोसा नहीं रखते Praise the Lord क्योंकि खतना वाले अब खतना के जगा बोलिए प्रात्रा करने वाले कि हम प्रात्रा करने वाले तो हम ही है जो परमेश्वर के आत्मा की अगवाई में उपासना करते हैं किसमे उबासना करनी चाहिए हमको आत्मा में हम शरीर में करते हैं हम शरीर के अनुसार करते हैं आदा घंटा हो गया बीस मिनिट हो गया जली से काम पर जाना है नाते नाते कर लें हम प्रात्रा को बहुत ही इसी ले लेते हैं हमें प्रातना करते समय यह मैसूस ही नहीं हम कर पाते हैं कि हम उस पिता परमिश्वर के सामने प्रातना कर रहे हैं हलो वो पिता है आपका जिसे आप वाचा बनते हैं रात को कि मैं पिता मैं सोबज चार बजे उठोंगा और मैं आपसे प्रातना करूंगा विश्वास करिये आपके उठने से पहले पिता आपके सिंहासन आपके सिराने बैठ जाएगा आपने उसके संग वाचा बादी है आप भूल जातें, चार नहीं, चार नेहीं, साळे चार बहुत नेहीं, साड़े-चार पिता बैठा हुआ है क्योंकि आपने रात को वाचा बांदी उससे हरे मेरे भाई सोचिए उस पिता के सामने कम से कम मंदिलों में घंटा बजने से पहले मज़ित में अजान बजने से पहले तो हमें उसको याद करना है क्योंकि मेरा पिता सच्चा है वो जीवित है हलो हम सारे काम करने के बाद उसकी उड़ देखते हैं कि चलो आप सारे काम हो गए काना भी बन गया बच्चा कुल गया पती भी गया अब देखो अब बैठते हैं प्रभू के पास तब भी फोन आन रहता है कोई घंटी तें बज़ जा है हालेलुया हम उसकी धार्मिक्ता को कैसे लेकर चल पाएंगे और जब तक हम उसकी धार्मिक्ता को नहीं ले पाएंगे तब तक हम उसे धन्यवाद नहीं करे पाएंगे इसलिए पॉलुस बोलता है कि हम सच्छे प्रात्रा करने वाले हैं क्योंकि हम परमेश्र की आत्मा के द्वारा उपासना करते हैं इश्व मसी पर घमंड करते हैं कभी आपने इश्व मसी पर घमंड किया? हलो? किया है? नहीं किया इश्यू मसी पर घमन करते हैं और शरीर पर भरुसा नहीं रखते हैं हम तो शरीर पर ही भरुसा रखते हैं आलेलया शरीर पर ही भरुसा रखते हैं आईए हम इसको बताते हैं जल्ली से पहला है आत्मा में उपास्ता करना इसके लिए पॉलुस ने हम एक रास्ता दिखाया है कि हम कैसे आत्मा में उपासना करें Ephesians 3.16 Ephesians 3.16 इसमें Paulus ने हमें एक प्रात्रा दी है कि हम कैसे उस रास्ते पर चलें कैसे हम आत्मा में उपासना करें हम शरीर में उपासना करतें बोल के करतें आत्मा में हमें कैसे उपासना करना है हमें आत्मा के लिए क्या प्रात्रा करनी है Ephesians 3.16 कि वो अपनी महिमा के धन के अनुसार तुम्हें ये दान दे कि तुम उसके आत्मा से अपने भीतरी मनश्वत्व में सामत पाकर बलवन्त होते जाओ ये प्रात्रा अपने भीतरी मनुश्वत्व के लिए है बहारी मनुश्वत्व के लिए नहीं है बहारी मनुश्वत्व के लिए तो हम मांगते हम सजा खुबसूरत रहे सब लोग हमें देखे हम अच्छे देखे कभी बूरे ना हो हा ले लिए जो कपड़े पएने हैं वो किसी और के पास ना हो हमें अच्छे लगे लेकिन वो कहता है अपनी उस महीमा के धन के अनुसार तुम्हें ये दान दे कि तुम उसकी आत्मा से अपने भीत्री मनशुत को सामर्थ उसकी आत्मा दोरा अपने भीतली मनुशुत्वं में सामर्त लो, प्रेस्ट अलॉट बलवन्त हो जाओ, शरीर को बलवान करने कोशिश मत करो, आत्मा को बलवान करने की कोशिश करो, शतरमा पढ़ें यही गार शतरमा, और विश्वास के द्वारा मसी तुमारे रुदे में बसे की तुम प्रेम में जड़ पकड़ कर आप ने उडाल कर और विश्वास के द्वारा मसी तुमारे हिर्दे में बसे प्रेस दलोड मसी इश्व मसी आपके हिर्दे में विश्वास के द्वारा बसे बिना विश्वास के इबरानियों 11 का च्छे कहता है कि बिना विश्वास के परमेश्र को प्रसंद करना असंबव है अगर आप कहते हैं कि मुझे परमेश्र को विश्वास है और विश्वास नहीं करते तो आपका विश्वास करना गलत है बिना विश्वास के इसलिए समय से पहले अपने आपको तैयार करिए यूही नहीं मिलता प्रभू मैं सच क्या रहा हूं भाई ऐसे नहीं मिलता है वो देखता है कि आपके अंदर कितना बोज है आप मेरे लिए क्या छोड़ सकते है यूहीं पत्रस को नहीं चुन लिया था उसने दो नौ की मश्लिया उसके सामने थी और पत्रस है का चल मेरे पीछे मती बैठा हुआ था मती से का चल मेरे पीछे चल मेरे पीछे और सब लोग आ रहे थे उसके पीछे प्रिस अलॉट क्यों आ रहे थे क्यों आ रहे थे क्योंकि आज तक कोई हुआ ही नहीं है जो कहता है मेरे पीछे चलो सब आपके पीछे हो लेते हैं सब आपके कंदे पर अपना जीवन पिताना चाहते हैं, आपके कंदे पर अपनी बंदू रखना चाहते हैं, मेरे पीछे चल, Praise the Lord, है कोई कहने वाला, है कोई गंठ में लिखा हुआ शब्त की मेरे पीछे चलो, सिर्फ इशु कहता है मेरे पीछे चलो, क्योंकि मैं ही जगत की जोती हूँ मैं ही रोटी हूँ मैं हूँ Praise the Lord वो कहता है मैं हूँ यह होना पांच का अठावन निकालिए आठ का अठावन John 8, 58 जब फारिसियों ने पूछा कि तो इब्राहिम से तो बहुत छोटा है Praise the Lord यह वो शब्द है यह जो वचन है जहाँ पर ईशु मसी बताता है मैं कौन हूँ मैं ही हूँ लोग उसे समझते हैं चेले भी समझ रहते हैं कि यह तो इंसान है उसने बताया कि मैं कौन हूँ एट का फिफ्टी एट एशु ने उससे कहा मैं तुमसे सच के दा हूँ कि पहले इसके कि अब्राम उत्पन हुआ मैं हूँ इससे पहले कि अब्राहिम उत्पन हुआ मैं हूँ इससे पहले कि उत्पत्ती की रसना हुई मैं हूँ मैं हूँ उस मैं हूँ को अपने अंदर रखिए तब आप आशीश पाएंगे तब आप उसकी धर्मिक्ता को वहन कर सकते हैं तब आप उसकी धर्मिक्ता के नुसरा चल सकते हैं मेरे भाई इसलिए आत्मा में उपासना करना परमेशर हमें सिखाता है और जब हम आत्मा में उपासना करते हैं तो परमेश्वर हम पर प्रकट करता है मैं सच कहा रहा हूँ परमेश्वर आपको जीना सिखाना चाहता है जवाब उसके अनुसार चलेंगे तब परमेश्वर बताएगा जवाब आत्मा में उपास्ता करते हैं तो परमेश्वर आपको बताता है पहला करते हैं दो कंड़ों परंदु जैसे लिखा है जो बाते आखों ने नहीं देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बाते मनुष्य के चित्त में नहीं चुड़ी वे ही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की है कोई उस्वाइद नहीं है कोई उस्वाइद नहीं है आपके अंदर वो क्या कह रहा है वो क्या कह रहा है जिन बातों को आखोंने नहीं देखा हम लोग क्या चीज़ बांगते हैं जिन चीज़ों को आखोंने देखा है ये गाली अच्छी लेग रही है ये सूट अच्छा है ये सारी अच्छी है, हम उन चीजों को देखकर परमेशन से प्रात्रा करते हैं, कि हमें अच्छी सारी देजिए, हमें अच्छा घर देदे, हमें अच्छी गारी देदे. प्रेस अलॉट, लेकिन वो क्या कहता है, जिन बातों को आखोंने नहीं देखा, नकान ने सुना जो मिर्श के हिर्दे में नहीं समाई उन्हीं को परमेश्वर ने अपने प्रेम करने वालों के लिए तैयार किया है अलो तालिया बजाना है तो जोड़ से बजाओ उन्हीं बातों को परमेश्वर तैयार करने वाला नहीं है तयार कर दिया है अभी आपको लेना है अलो अभी आपको लेना है इसका दस्वा परंद परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया क्योंकि आत्मा सब बाते वरन परमेश्वर की गुड़ बाते भी जाजता है मनुष्य में इसे कौन किसी मनुष्य की बाते जानता है केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है कौन किसी की आत्मा की बाद जानता है जानता है आप जानते इनकी आत्मा में क्या है आप जानते इनकी आत्मा में क्या है नहीं जानते जैसे कि आप इसकी आत्मा में क्या चल रहा है आप नहीं जानते इसी तरह आप नहीं जानते कि परमेश्र की आत्मा में क्या चल रहा है ल वचन पढ़िए, परमेश्वर के मन में क्या है आप जान सकते हैं, जब आप उसकी आत्मा की अगवाई में काम करेंगे, जब आप उसकी आत्मा के अनुसार चलेंगे, जब हम आत्मा में उपास ना करेंगे, तो आप जान जाएगे कि परमेश्वर के मन में आपके लिए क्या मनुष्य की आत्म जो उसमें है वैसी ही परमिश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता केवल परमिश्वर का आत्मा का है ए पो संसरार से फुट्सत ली रहा है उसकी आत्मा आपके अंदर है वो आत्मा जो सामर्थी है वो आपको अद्बुत सामर्थ दे सकती है लेकिन आपके पास उसके पास बैठने के लिए टाइम नहीं है समय नहीं है 10-12,000 की नौकरी कैसे रहे उसी के लिए आप जिंदगी गुजार रहे है वो अंदर बैठा है परमिश्य ने अपनी आत्मा दिये आपको द्रवाजा बंग कर दिये आपने बैठिये अभी संडे चलेगे आप संडे को याद करेंगे आपको क्यों परमिश्य ने आपको इस धर्ती पर एक विजई जीवन जीने के लिए अपनी आत्मा दिये इसी का पंदर्मा पढ़िए पंदर्मा आत्मिक जन सब कुछ जाशता है जो आत्मिक जीवन जीता है जो आत्मा के द्वारा जीवन जीता है ज्यान देजिए समझे इस चीज़को जो आत्मा में जीवन जीना चाहते हैं उनके लिए वचन है आत्मिक जीवन आत्मिक जन सब कुछ जाशता है पर तुब आप किसी से जाचा नहीं जाता लेकिन कोई उसे नहीं जाच सकता प्रेस अलॉट इसलिए कभी-कभी आप कहते हैं पास्टर आपको कैसे पता आपको कैसे पता से लिए कि यह हो रहा है आत्मिक जीवन सब कुछ जाचता है आपकी आत्मा में के छल रहा है यह बता सकता हूं परमिश्य की कृपछ अ– लेकिन आप नहीं बता सकते आत्मिक जन्ण जो अगर आप आत्मिक जीवन जी रहे हैं・ क्यों हम लोग फ़ेल हो जाते हैं क्यों집र हम अपने जीवन को बिताते नहीं है इसलिए जो भाई जो बहन सामने आता है चाहिए वो शैतान के रूप में आए चाहिए भेदी के रूप में आए हम उसको समझी नहीं पाते हैं जिस दिन आप आत्मिक जीवन बिताएंगे और आपके दर्वाजे पर नौक होगा उसी दिन आपकी आ आत्मा बताएगे कि कौन है आत्मी सही जिवन बिता रहे हैं आत्मा के द्वारा चल रहे है अभी आपकी कहेंगे आत्मा के द्वारा कैसे चले उसके वचं के द्वारा अगर अगर आप उसके वचन के द्वारा अपने जीवन को बिताते हैं, जो उसका वचन कहता है, वो अपने जीवन पर रागू करिये। करके बाल तक गिने हुएं, कैसे गिने हुएं। इसराइलीज जब मिशल से आये थे, चालिस साल तक रहें जंगल में। और वचन कहता है, अगर आप पढ़ेंगे, कि चालिस साल तक उनके मोजे नहीं फटें। उनके कपड़ें नहीं फटें। उनके पैर बढ़ते थे तो उ हलो, कैसे? कैसे? क्योंकि परमिश्वन ने उनको अपनी गोदी में उठाकर रखा था। इसलिए वो कहता कि तेरे सरकेबाल मुझे पता है, तुमेरी आखों की पुतली है। अगर आप आत्मिक जीवन बिताना चाहते हैं, अगर आप आत्मिक रीती से अपने जीवन को बिताना चाहते हैं और बिताएंगे, तो मैं सच कह रहा हूँ, आप इतिहास बनाएंगे। कि दुनिया को जीतना इनको जिनको बुद्धी नहीं है, हम उनसे बात नहीं कर पाते हैं। कि सुसुमाशा सुनाने के लिए जाते हैं हमारे सामने कभी यह होता है रुकावट कि वाश्मेन हमें जाने देगा कि नहीं जाने देगा यह जाने देगा कि नहीं जाने देगा वहाँ पर कोई मिली गया तो हरे हम कौन है अभी बच्ची ने क्या किया शबत ली दूरस्वार करुंतियन 10, 3, 4, 5 क्या शबत थी कि गलत विचार को इशू मसी का गुलाम बना दो जो विचार आपके अंदर आते हैं उसे इशू मसी का गुलाम बना ओ नहीं चाहिए तो इतना तो पता होगा ना आपको कि ये विचार अच्छा है ये विचार बुरा है जिस दिन आपको एशास हो जाए ये विचार गलत है उसको इशू मसी का गुलाम बनाओ वचन कहता है वचन के रुसार चलो अब देखिए परमेशन आपको कैसे काम कैसे उठ उठाटना की है कि अश्व परैशना का धेखिए को पड़त है तो ऑपनी प्रभु येशु मसी का परमेश्वर जो महिमा का पिता है तुम्हें अपनी पिह चान में ज्ञान और प्रकाशन के आत्मांक आध म Suk क्या प्रात्रा करनी है हमें ग्यान और प्रकाशन की आत्मा हमारे इंदर वो आत्मा हो जो हम प्रभू के मन को जान सके उसकी ज्ञान को उसके जो वचन को लिखाए उसको समझ सके उसकी बुद्धी को समझ सके क्यों आगे और तुमारे मन की आखे जो तीर में हो की तुम जान लोगी क्या प्रास्रां कर रहा है फौलोस कि तुम्हारे मन की ऐखे जोतिर में हो तो शरीड की आखों की बाट नहीं Akra अगर आप अत्मिक जीनन चीना चाहते हैं मेरे भाई अगर आप धर्मिक्ता को वहन करना चाहते है धर्मिक्ता के नुसार अपने जीवन को बिताना चाहते हैं तो आपको अपनी मन की आखों को जोतिर में करना पड़ेगा अगर आप मसी बनना चाहते हैं अगर आप मसीहत को अपने जीवन में लेना चाहते हैं आपनी मन की आँखों को जोतिर में करिये प्राथ्रा करिये कि मेरे मन की आख़े जोतिर में हो जायेbrar कियो développे कि मैं उसकी बुलाहत की आशा को और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है। अब तो आप आम इंसान समझ रहे हैं जिस दिन आप की मन की आखे खुल जाएंगी जिस दिन आप उस विशी से देखने लग जाएंगे जो परमेशर की है उस दिन आपको पता चलेगा कि सुर्ग ये सेना आपको हमेशा घेरे हुए हैं आपकी रक्षा है, कर रही है। बल्यन सीता 34 का साथ जो परमेशर से डड़ते हैं जो परमेशर से प्रेम करते हैं उनके चारों तरफ सरदूत बाड़ा डाल कर उनकी सेवा करते हैं तब आपको पता चलेगा गहजी को पता नहीं था सीर्या की जब सेना आई थी डरगिया सेना को देखकर अलीसय ने कहा परमेशर इसकी आखे खोल ताकि ये जाने कि जो हमारे साथ वो इन से कहीं बढ़े हैं और उसने देखा कि सरदूत की सेना उन से आगे खानी हुई है आपको परमेशर कितना प्रेम करता है अरे आपको इसी बास से आपको पाने के लिए नहीं रख छोड़ा बड़ेदान कर दिया उसका जिसने अपने निजपुत्र को भी न रख छोड़ा परन्तु उसे हम सब के लिए दे दिया वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों न देगा क्यों नहीं देगा वो इसलिए जब हम आत्मा में प्राथना करते हैं तो परमेशर हम पर प्रकट करता है उसके बाद दूसरा पत्र से एक का तीन जिसने आप आत्मिक रूप से अपने जीवन जीना शुरू कर देंगे जिसने उसकी धर्मिक्ता को लेकर आप चलना शुरू कर देंगे उस दिन आप जानेंगे कि परमेशर ने आपको क्या दिया है एफिशन एक का तीन धन्यवाद हो पिता परमेशर का उसने हमें स्वर्गी स्थानों में आत्मिक आशिशे दी हैं अब आप यह समझे की कोशिश करना चाहिए आपको कि धर्टी पर रहते हुए हम वो स्वर्गी इस्थान में कैसे जी सकते हैं आप लोग यहां पर हैं वचन का कहता है कि आपको स्वर्गी इस्थानों में आशिश दे चुका है क्या कर चाहे हमें मसी में स्वर्गिस्थानों में सब प्रकार्की आशिशें दे दी हैं Hello दे दी हैं देने वाला नहीं है तो श्रगिस्थान क्या है स्वर्गिस्थान क्या है Praise the Lord क्या सरुगिस्थान है कि जब भी कोई शैतानी शक्ति आपके सामने आये आप इश्व मसी के नाम से आप से निकाले वो निकल जाएगी आप कहां पर है इस समय स्वर्गिये स्थानों पर जब इश्व के वचन जब आप धर्ती पर रहते हुँ उसके वचनों के नुसार चलेंगे तो आप विश्वास के रिए आप स्वर्गिये स्थानों पर चल रहे हैं आप स्वर्गिये स्थानों पर चल रहे हैं आललुया मैंने गाड़ी ली, लोन लिया, मेरे पाँ इतना पैसा नहीं था लोन वाले ने कहा कि आपको फाइल बनानी पड़ेगी क्योंकि आपका पैसा हमें दिखाना पड़ेगा मैंने कहा नो, आपको देना है तो दीजिये मैं अपने प्रभू के अनुसार चलूँगा फाइल यही रहेगी, एक पैसा नहीं दूँगा एक्स्ट्रा, चाय भी नहीं पिलाऊंगा आपको जिस दिन आप अपने आपको स्वर्गिये स्थानों पर रखेंगे न, संसार आपके नीचे होगा लोग आपकी सुनेंगे, लोग आपमें इश्यू को देखेंगे हम भटक जाते हैं, हम अपका बॉस कहता है, जो आपको दसहजार रुपय दे रहा है, आठहार रुपय दे रहाаша, जा जूट बोल, धोका दे और आप चले जाते हैं नहीं नहीं मैं मैं मसी हूँ मैं कैसे बोलू नहीं अगर नहीं बोलूँगा तो मुझे निकाल देगा यह अरे जिसने अनंत काल का जीवन दिया है अब उसको भूल जाते हैं अपने स्वर्गी इस्थानों के आशीशों को आप भूल जाते हैं आप बोलिए बॉस को बॉस मैं इश्यू मसी में हूँ जूट नहीं बोलूँगा नहीं दोका देंगा लौकरी पर रखना तो रखिये परमेश्वर आपके लिए दौर खोलेगा परमेश्वर आपके लिए दौर खोलेगा हम ये बहाना बनाते हैं परमेश्वर का कि परमेश्वर है हम संसार में जूट बोलना पड़ता है नहीं हम जूट नहीं बोलते हैं जिसको आना आए जिसको नहीं आना नहीं आए हम आत्मिक जीवन ऐसे नहीं जी सकते हैं क्योंकि वह हमें सब कुछ दे चुका है दूसरा पत्रस एक का तीन क्योंकि उसकी शिवर्य सामत ने सब कुछ जो जीवन और भक्ती के संवन रखता है हमें उसी की पैचान के द्वारा दिया है जिसने हमें अपनी ही महिमा और सदून के नुसर बुलाया है क्योंकि उसके इश्वर्य सामर्थ ने सब कुछ जीवन और भक्ती से संवन रखता है हमें उसकी पैचान के द्वारा दिया है कहां दिया है धर्टी पर इश्वरी सामर्थ के द्वारा उसने हमें सब कुछ दे दिया है आत्मिक सामर्थ जो हमारे अंदर है जो हमें आशीशे दे चुका है इश्वरी सामर्थ उसकी शक्ति के अनुसार परमेशन हमें जीवन और भक्ती से संबंदित सब कुछ दे चुका ह है जिसकी जरूरत हमें धर्टी पर है कि हमें दे चुका है हमें मांगने की जरूत नहीं है कि आप अपने इस आत्मिक अपनी शक्ति को पहचानिए उस वचन को समझिए अपने इस वचन को समझिए वो वाइवल क्या कहता है वो दे चुका है क्या पर में जूट बोल रहा है आपके जीवन से संबंदित जो जो चीजें हैं भक्ती से संबंदित जो जो चीजें हैं वो उसने दे दी हैं इसलिए वो कहता है कल की चिंता मत कर क्योंकि कल अपनी चिंता अपने आप करेगा मती छे का चौतिस कैसे क्यों कहता है कौन करेगा कल की चिंता कल कल जो आने वाला है वो कौन है वो एक व्यक्ति है उसको Mission का अदेश है उसके पास आपके लिए आशिशिय है जो कलाने वाला है उसको आपको देना ही है क्योंकि आप चुने हुए है लेकिं कब आपको मिलेगा जब आप विश्वास करें जब आप कहेंगे कल पता नहीं क्या होगा पता नहीं कैसे अचा भोजन तो हो गया को केती सार्पत की विद्वा उसको पता नहीं था कि कल क्या होगा Uh कि कल खायेंगे खाना खायए और मड़ जाएंगे अ कि परमेश्वन ने आपको चुना है कि आपको यह विश्वास करना पढ़ है कि जीवन में काम करता है आप उसकी सेविका बन जाएए उसकी इच्छा को जानी और उसके अनुसार चलिए आपको भूका नहीं मरना पड़ेगा वो कहता है क्या तुम क्या खाओगे क्या पहलों के कहार होगे इसकी चिंता मत करो और हम उसी की चिंता करते आज चर्च आएंगे तो हमें यह नहीं मिलेगा आज प्रभू की सेवा के लिए निकलेंगे तो यह अरे मैं बॉलिवुड स्टार था यार एक की लमे में छोड़ दिया सब कुछ नहीं करूँगा सेवा करूँगा प्रमेशर की और कर रहा हूँ आपके सामने आपसे मांगा पैसा आपसे कभी पैसा मांगा में ने खर रहा हूँ क्योंकि मेरी जैब भटी यह नहीं है फ्रेज लौट परमेशर का सामर्त मेरी जैब में है मेरे जीवन में है मुझे मागने से पहले मिलता है मैं प्रमार हूँ एक गवा हूँ रेज़ लोट क्योंकि मैं परमेश्वर के लिए जीता हूँ मेरा हर काम परमेश्वर से जुड़ा है चाहिए मैं रियास करता हूँ हार्मोनियम में सुभे परमेश्वर से जुड़ा हुआ है उससे पहले जाकर बैड्मिंटन खेलता हूँ अपने शरीर को सौस्त करता हो परमेश्र से जुड़ा हुआ है मुझे अपनी सेहत नहीं बनानी है मुझे अपने आपको करना है शरीरिक रूफ से सौस्त रखना है परमेश्र के लिए मेरा खाना, पीना, जीना सब कुछ परमेश्र से जुड़ा है जिस दिन आप अपने जीवन को परमेश्र के सामने जोड़ देंगे, आपके काम करना परमेश्र से जुड़ा होना चाहिए, पहले परमेश्र बाद में काम, आप पर के देखिए, आप परमेश्र को मौका ही नहीं दे रहे हैं आशीज देने का, आप अपनी बुद्धी से ला परकर देखो कि हुआ कैसा भला है कि धन्य हो पुरुश जो उसकी शरण में लेता है धन्य वह नहीं है जो संसार की शरण जाता है धन्य वह पुरुश नहीं है जो अपने बॉस की शरण लेता है, अपने धन्दे की शरण लेता है, नई, धन्ने वो है जो पर्मेश्वर की शरण लेता है, इसलिए वो कहता है, मुझे समझ कर मुझसे विश्वास करो, समझो पहले उसके बाद मेरे पास आओ, यहनिकि दस लोग जारे हैं, कलीसिया चल आपके जीवन में ये बेमारिया ये दिखते कोई माइने नहीं रखेंगे कोई माइने नहीं रखेंगे जिस दिन आपका सम्मंद उससे मजबूत हो जाएगा हाललुया प्रेस अलॉट दो बचेने उसको छोड़ता हूँ दूसरा टॉपिक आता है कि इशू मसी पर गर्व करना है हाललुया फिलिप्यो तीन-तीन में उसने क्या कहा कि सबसे ज़्यदा प्रात्रा करने वाले तो हम ही हैं क्योंकि हम आत्मा में उपासना करते हैं और शरीर और इशू मसी पर गर्व करते हैं पर ऐसा ना हो कि मैं अन्य किसी बात का घमन करूँ पर ऐसा ना हो कि मैं और किसी बात का घमन करूँ पालुस कहता है ऐसा ना हो मेरे साथ मेरे जीवन में कभी ऐसा ना हो कभी ऐसा विजार भी मेरे अंदर ना है ऐसी बात ही मेरे मुझसे ना निकले ऐसा ना हो कि मैं और किसी बात का घमन करूँ जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टी में कुरूस पर चड़ाया गया हूँ जो विश्वास करेगा वो आशीश पाएगा Praise the Lord इशू मसी जब सबके लिए मरा है तो सारे संसार का पाप उसने कुरूस पर लिया है सिरफ मेरा और आपका नहीं लिया है लेकिन आशीश कौन पाएगा जो विश्वास करेगा कि इशू मसी ने मेरा पाप कुरूस पर लिया है इसलिए पॉलुस कहता है कि संसार मेरी दृष्टी पर कुरूस पर चड़ाया गया है इसलिए मैं सिरफ कुरूस पर ही घमंड करता हूँ कुरूस उस द्याक की हमें याद दिलाता है उस प्यार की हमें याद दिलाता है हमें परमेशर की योजना के बारे में बताता है हमें परमेश्र के मन के बारे में बताता है हम उसके चेहरे को कभी देखेंगे कभी देखा है आपने कुरूस पर उसके चेहरे को वो सताफ देखा है वो लहू देखा है वो मुकुट देखा है इतना इतना बड़ा उसमें वो था काटा वो काटा जब उसने लिया मैं इसराइल होके रहा हूँ मैं देखकर रहा हूँ इतना बड़ा काटा यहां से उसने गाड़ा और यहां निकला रेस अलॉट जिस दिन आप इशू के क्रूस को समझने लखेंगे इसलिए वो कहता है मेरा चेला वो ही है अपने क्रूस को क्रूस क्या है क्रूस क्या है क्रूस हमें उसकी दीनता के बारे में बताता है क्रूस बताता है कि वो प्रभू का प्रभू राजाओं का राजा परमेश्वर वो एक मनुष्य बनकर दीन और शून्य बनकर कुछ कुछ नहीं बोला वो सिश्ची को रर्षा उसने क्रूस दिखाता है कि वो कितना दीन है कितना शुन्य है वो कैसा प्यार वो हमसे करता है इसलिए पॉलुस कहता है कि मैं घमंड करता हूँ और गर्व करता हूँ उसके क्रूस पर क्रूस प्रमान है उसके प्यार का क्रूस प्रमान है उसकी शक्ती का उसके सामर्थ का क्रूस प्रमान है कि वो 100% मनुष्टा और 100% परमेश्वर था क्रूस प्रमान है आलेलुया इसलिए हमें अपने जीवन में इश्यू पर गर्व करना है अगर हमें गर्व करना है तो अपने पैसे पर नहीं, अपने खुबसूर्ती पर नहीं अपने बल पर नहीं इश्यू पर क्योंकि आज अगर इश्यू नहीं होता मेरी बहन हमारा क्या होता अगर हमारे हमें नहीं चुना होता हमारा क्या होता अललुया जली से एक आखरी बोलूँगा नमबर सी शरीर पर भरोसा नहीं करना फिलिप ले तीन का तीन क्या क्या है कि सच्चे खत्ना वाले हमी है जो आत्मा में उपासना करते हैं इसलेख्यों सीविव कर्ते हैं और शरीर पर भरोसा नहीं रखते हैं प्रेस्वल miraculous रखिज नहीं करना गलतियों 5 का 24 हैं गलतियों पांच का 24 और 25 और जो मसी इशू के हैं उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाशाओं समेट कुरुस पर चड़ा दिया है रेसलोट और जो मसी इशू के हैं अलो कितने लोग इशू मसी के हैं रेसलोट अगर आपने नहीं चड़ाया तो अपने लालसाओं और अभिलाशाओं को अपने शरीर के साथ कुरुस पर चड़ा दीजिए तभी मसी की सच्ची धार्मिक्ता आपके अंदर काम करेगी तब ही होगा यदि आप मसी में है तो शरीर की दुर्वासनाओं और लालसाओं को कुरूस पर चड़ा दीजे पच्छेस्वा यदि हम आत्मा के द्वारा जीवित है तो आत्मा के अनुसार चले भी कि अलेलुइया किया कहता है वो दर्मिक्ता के द्वार खोलो कि उसी रहा पर चलकर मैं परमेश्वर को धन्यवाद कहूंगा अगर आप आत्मा में हैं अगर आप उसकी आत्मा आप में है तो हम आत्मा की तरह ही वहवार करें लेकिन हो कह रहा है हम अंगिकार करते हैं विशू मसी में हैं लेकिन आत्मा में नहीं जीते हैं हम शरीर में जीते हैं एख रेज लुट हम शरीड में जीते हैं हम आत्माओं में अपने सिंदगी को नहीं बिदा रहे हैं आत्मा के नुसार नहीं जल रहे हैं इसलिए हम समय से नहीं पा रहे हैं इसलिए हम अंगिकार नहीं कर पा रहें इसलिए हम महसूस नहीं कर पा रहें कि मैं पवित्र हूँ मैं निश्कलंख हूँ मैं निश्पापी हूँ बोलिये मैं पवित्र हूँ मैं पवित्र हूँ मैं निश्कलंख हूँ मैं निश्पापी हूँ Amen कि महसूस करिए और अंगिकार करिए पाप आपके अंदर नहीं आएगा संसार आपके अंदर नहीं आएगा डर आपके अंदर नहीं आएगा लालच आपके अंदर नहीं आएगी स्वार्थ आपके अंदर नहीं आएगा तब आप आत्मा के चलाए चलेंगे आत्मा के नुसार चलें अगर आपको इशू के आने पर उसके साथ जाना है कितनों को जाना है अबाद लोगा है जाना है तो अभी से हमें आत्मा में चलना है अभी से हमें आत्मा में चलना है आत्मा के अनुसार जीना है आप सुचते होंगे आपके लिए बहुत कठे नहीं बिल्कुल नहीं है क्योंकि उसने हमें अपनी आत्मा दी है जो हमें सिखाए हमें कैसे चलना है वो बताएगा क्या हमें बैठना आता था हमें बोलना आता था बचनों को समझना आता था पढ़ना आता था किसने सिखाया है आप इच्छा रखिए फिलिपियो दोका तेरा कहता है आप इच्छा रखिए सिरफ कि आप उसकी सेवा करना चाहते है उसकी आत्मा आएगी उसकी उसकी शक्ती आईगी और आपको शक्तिशाली बनाएगी आप सिरब इच्छा जाहिर करिए और कुछ नहीं करना है इच्छा पर डिपेंड़ है आप इच्छा जाहिर करिए इसलिए शरीर के अनुसार अपने जीवन को बिताईए रेस अलॉट आलेलिया इसलिए पॉलुस कहता है पहला करन शरीट को यंद्रना देता हूं मारता कूड़ता हूं कि लिखा हुआ है कि फस्ट कुरूंतियन 927 कि मैं अपने शरील को मारता कूड़ता हूं कि कहीं मैं दूसरों को प्रचार करूं और खुद आसमाईश में ना जाओं जो शरीट यह उसको ना करिए ना कहिए आत्मा को हाँ कहिए आप कौन है? आपको पता आप कौन है? आप कौन है? बोलिए मैं एक आत्मा हूँ जोर सो बोलिए मैं एक आत्मा हूँ मेरे पास प्राण है और मैं एक शरीर में रहता हूँ आप आत्मा हैं आप शरीर नहीं है शरीर में आप रह रहे हैं Value किसकी हुई? आतमा की मैं एक आतमा हूँ अपनी आपको भेचान ही है एंगिकार करिये रोस मैं एक आतमा हूँ मैं एक स्प्रिड हूँ कि शरीर में रहता हूँ मैं जिस दिन आतमा शरीर से निकल जाती है उस शरील लाश बन जाता है उसको कोई देखना भी नहीं चाहता है नाम भी लेना नहीं चाहता है बच्चे कहेंगे लाश निकालो, लाश अटाओ, लाश अटाओ बद्बु आ रही है आत्मा थी तो खुश्बु थी आत्मा निकली तो बद्बु आई मेरी बहन इस आत्मा के द्वारा हम उस परमेश्व तक पहुचें हम कोई भी काम करें, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आपको काम करना गलत है आप संसार में काम नहीं कर सकते लेकिन आत्मिक जीवन जीए आप बताइए अपने कुली को कि मैं आत्मिक हूँ मैं एक आत्मिक हूँ आत्मा में जीता हूँ हो सकता हूँ आपका मज़ा कुड़ाएंगे आप से बात नहीं करेंगे, कोई बात लेकिन जिस दिन उन्हें आपकी आत्मा की शप्ती का पता लग जाएगा वो आपके पीछे पीछे चलेंगे यस इसलिए आत्मा में चलिए और पूरी तरह से परमेश्वर पर विश्वास करिए जो परमेश्वर का वचन है विश्वास करिए कि इश्व मसी ने अपने देबर मृत्यू के द्वारा आपको पवित्र कर दिया है निश्कलंग कर दिया है निश्पापी कर दिया है अभी आपके अंदर कोई भी ऐसा पाप नहीं है परमेश्वर आपको पवित्रता के रूप में देखता है इसलिए उसने अपनी धर्मिक्ता दिये आपको उसकी धर्मिक्ता के कदर करिए और उसकी धार्मिक्ता के द्वारा परमिश्र का धन्यवाद दीजिए हालेलुया आज हमने कुछ पाया आज हमने कुछ सीखा रेज दो लोट विश्वास करिये प्रभू आपसे बहुत प्रेम करता है